नमस्कार दोस्तों, welcome back to your own channel Wealth SaGa। आज twenty ninth of September 2024 Sunday का दिन। दोस्तों आज संडे का दिन है, मैंने सोचा आप लोग के लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट लर्निंग वीडियो बनाऊंगा। इनफैक्ट दोस्तों मैंने प्लान किया है कि मैं आपके लिए लर्निंग वीडियोस की सीरीज़ बनाऊंगा और उस सीरीज़ का ये पहला इंपॉर्टेंट वीडियो है। और दोस्तों इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें, क्योंकि लाइक करेंगे तो पहली चीज़ तो दोस्तों बेनिफिट ये है कि आपके लाइक सेक्शन में जाकर के सेव हो जाएगा, तो आप इसको बाद में देख सकते हैं। सेकेंडली दोस्तों मुझे ये भी पता चलेगा कि आपको हमारा ये इनिशिएटिव पसंद आ भी रहा है या नहीं। दोस्तों अभी सेबी ने रिपोर्ट निकाली थी कि अभी भी 90% से ज़्यादा ट्रेडर्स एफ एंड ओ में तो ऑफ कोर्स बहुत ज़्यादा ट्रेडर्स हैं जो कि लूज़ कर रहे हैं। 90% से ज़्यादा ट्रेडर लूज़ करते हैं। दोस्तों 90% से ज़्यादा ट्रेडर लूज़ इसलिए करते हैं क्योंकि उनको पता ही नहीं एक्चुअली में वो कर क्या रहे हैं। It is only 10% of the traders who actually know कि वो कर क्या रहे हैं, and that is the reason why they are making money. दोस्तों सबसे पहली चीज़, जब कभी भी आप ट्रेड करते हैं कोई भी सेगमेंट हो, मैं दोस्तों आज इंपॉर्टेंट एफ एंड ओ सेगमेंट का ये वीडियो है तो एफ एंड ओ को ज़्यादा टच करूँगा। तो जब कभी भी कोई भी ट्रेड आप लेते हैं तो सबसे पहली चीज़ जो कि आपको क्लियर होनी चाहिए वो है आपका व्यू। अल्टीमेटली दोस्तों आप ट्रेड क्या करने जा रहे हैं, आप किसी स्टॉक को बाय कर रहे हैं या फिर किसी ऑप्शन को बाय कर रहे हैं या फिर किसी फ्यूचर को बाय कर रहे हैं। सो दोस्तों उसको बाय क्यों कर रहे हैं, या फिर अगर आप उसको सेल कर रहे हैं तो उसको सेल क्यों कर रहे हैं, आपका व्यू क्या है? क्या आपका व्यू बुलिश है या फिर आपका व्यू बियरिश है या फिर आपका व्यू न्यूट्रल है? दोस्तों मैं आपको फिर से एक बात याद दिला देना चाहता हूँ, मुझे पता नहीं इस वीडियो की लेंथ कितनी होगी, ये 10 मिनट का होगा, 15 मिनट का होगा, या आधे घंटे का होगा या फिर एक घंटे का होगा। सो इस एफर्ट के लिए इसलिए I was saying you must not forget to like, but या जितना भी एक एक सेकेंड इस वीडियो का इंपॉर्टेंट होने वाला है। सो दोस्तों इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है कि आप जब कभी भी कोई भी ट्रेड लें तो आपका व्यू बिल्कुल क्लियर होना चाहिए। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, सबसे बेहतरीन चीज़ जब कभी भी आप डेरिवेटिव्स में ट्रेड करते हैं वो ये है कि अगर आपका व्यू क्लियर है, सिर्फ आपका व्यू क्लियर होना चाहिए कि ये, ये, आ, ये जो डेरिवेटिव है या फिर ये जो अंडरलाइंग है वो बुलिश होगा या बियरिश होगा या फिर न्यूट्रल रहेगा। बस सिर्फ इतना ही पता होना चाहिए आपको। ये बिल्कुल पता नहीं हो, आपको अगर ये पता नहीं है कि ये कितना ऊपर जाएगा, किस लेवल तक जाएगा, ये भी जानना ज़रूरी नहीं है। बस ये क्लियर पता होना चाहिए कि इसका व्यू बुलिश है या बियरिश है या फिर न्यूट्रल है, क्या ये ऊपर जाएगा या फिर नीचे जाएगा या फिर वहीं पड़ा रहेगा। और दोस्तों ये जानने के लिए आपको टेक्निकल एनालिसिस में महारत हासिल रखनी पड़ेगी। उसके लिए मैं चाहता हूँ ये दो वीडियोज़ आप डेफिनेटली देख लीजिएगा एट योर ओन टाइम। इस वीडियो के बाद इन दोनों वीडियो को देख लेना और एफ एंड ओ की बिल्कुल बेसिक्स की नॉलेज की इन्फॉर्मेशन अगर आपको चाहिए तो ये वीडियो देख लेना। तो ये तीनों वीडियो अगर आप देख लोगे तो फिर आपको काफ़ी हद तक टेक्निकल्स और फ्यूचर एंड ऑप्शन के बेसिक्स क्लियर हो जाएंगे। तो दोस्तों ये चीज़ क्लियर हो गई कि एफ एंड ओ का अगर हमको पूरी की पूरी अच्छी ट्रेडिंग करनी है, अच्छी नॉलेज लेनी है, तो सबसे पहली चीज़ तो हमें जो क्लियर होनी चाहिए वो हमारा व्यू क्लियर होना चाहिए कि हमें बुलिश ट्रेड लेना है, बियरिश ट्रेड लेना है या फिर हमें न्यूट्रल ट्रेड लेना है।
सेकेंड चीज़ जो कि आती है वो है ऑप्शन जो भी होता है, whenever we take any option या फिर एनी एनी ऑप्शन ट्रेड, तो वहाँ पर ऑप्शन ट्रेड के सिर्फ दो ही डायनेमिक्स होते हैं, या फिर इसको डायनेमिक्स कह लीजिए या फिर डायमेंशंस कह लीजिए। और वो डायमेंशन होता है पहला strike price and the second dimension of any option trade is the expiry date. अब एक्सपायरी डेट इसलिए इंपॉर्टेंट है दोस्तों क्योंकि एक्सपायरी डेट से ये पता चलता है कि कितने दिन बाद ये प्रीमियम इसका प्रीमियम डीके के कारण ज़ीरो हो जाएगा। थीटा डीके की वजह से इसका जो प्रीमियम है वो डीके होकर के ज़ीरो हो जाएगा। और स्ट्राइक प्राइस इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि आपको इससे ये पता चलता है कि आपको क्या ट्रेड लेना है, आपको लेना क्या है, आपको बुलिश ट्रेड लेना है, आपको बेरिश ट्रेड लेना है, आपको कॉल बाय करना है, आपको पुट बाय करना है, कौन सा कॉल बाय करना है, कौन से लेवल का, कौन से स्ट्राइक प्राइस का कॉल या पुट बाय करना है। इसलिए दोस्तों सिर्फ और सिर्फ दो ही डायमेंशन होते हैं जो कि आपको क्लियर होने चाहिए जब कभी भी कोई ऑप्शन ट्रेड अगर आप लेते हैं तो। और दोस्तों अगर आपको अपना व्यू क्लियर रखना है तो सबसे पहले तो आपको चार्ट की एनालिसिस आनी चाहिए। जैसा कि मैंने आपको बताया इस इंपॉर्टेंट वीडियो में आपको पूरी की पूरी कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएंगे कि आपको चार्ट्स में क्या देखना होता है, आपको टेक्निकल्स में क्या देखना होता है, ये सारे के सारे कॉन्सेप्ट इन दो वीडियोज़ में आपको क्लियर हो जाएंगे। और ज़्यादा प्रो सीखना चाहते हो दोस्तों उस कोर्स का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, उसको भी आप यूज़ कर सकते हैं अगर आपको प्रो इन्फॉर्मेशन चाहिए। फिलहाल दोस्तों हम लोग बात करते हैं निफ्टी फिफ्टी के चार्ट पे अभी आपका व्यू क्या बन रहा है। अगर मैं आपसे क्वेश्चन पूछूं कि निफ्टी फिफ्टी में आपका व्यू क्या बन रहा है, सो ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए, क्योंकि अगर आपको यही पता नहीं है तो फिर आप इसमें क्या ट्रेड लेंगे, आप इसमें कॉल बाय करेंगे, पुट बाय करेंगे। यही सबसे बड़ा कन्फ्यूजन है जो कि आपको लॉस करने में आपकी मदद करता है। मदद करता है मतलब जो कि आपको फोर्स करता है और ultimately you end up making losses in market. अब दोस्तों कई सारे लोग कहेंगे कि सर मेरी इतनी एक्यूरेसी नहीं है व्यू को क्लियर करने में। सो दोस्तों सिंपल सी बात है, अगर आपका व्यू बिल्कुल क्लियर हो जाता है तो ही आप नेकेड ट्रेड लीजिए। नेकेड ट्रेड का मतलब क्या है? सीधे सीधे कॉल बाय कर लेना, ये सीधे सीधे पुट बाय कर लेना, इसको नेकेड ट्रेड्स बोलते हैं। और ये तभी लेना है जब आपका व्यू बिल्डिंग बिल्कुल हंड्रेड परसेंट क्लियर हो, जो कि नाइन्टी परसेंट लोगों का नहीं होता है। तो ऐसे में करना क्या है, ऐसे में दोस्तों आपको स्प्रेड्स क्रिएट करने हैं। ऐसे में दोस्तों स्प्रेड्स क्रिएट करके आपको अपनी पोजीशन को हेज करना है। अब दोस्तों हेड अपनी, अपनी पोजीशन को हेज करने के लिए, आपको स्प्रेड क्रिएट करने के लिए तीन तरह के स्प्रेड्स होते हैं। जब कभी आप स्प्रेड करते हैं तो बेसिकली आप अपनी पोजीशन को हेज करते हैं। अब ये क्या होता है, कैसे होता है, ये सारी चीज़ें मैं समझाऊंगा। फिलहाल दोस्तों अभी आप ये समझ लीजिए कि जो स्प्रेड्स होते हैं वो तीन प्रकार के होते हैं। एक होता है वर्टिकल Vertical स्प्रेड, एक होता है हॉरिजॉन्टल स्प्रेड और एक होता है डायगोनल स्प्रेड। अब क्या होता है, जो डायगोनल स्प्रेड होता है वो थोड़ा सा एडवांस्ड होता है, जो कि मैं जनरली अपने मास्टर ऑप्शन राइटिंग कोर्स में सिखाता हूँ। Vertical स्प्रेड और हॉरिजॉन्टल स्प्रेड ये बहुत ही सिंपल और बेसिक होते हैं। इसको मैं इस इंपॉर्टेंट वीडियो में सिखाने की कोशिश करूंगा। अब चूंकि Vertical स्प्रेड काफ़ी बड़ा सब्जेक्ट है तो मैं इस इंपॉर्टेंट वीडियो में आगे आगे की सीरीज़ में, आगे की वीडियोज़ में आपको हॉरिजॉन्टल भी समझाऊंगा और आपको डायगोनल भी समझाने की कोशिश करूंगा। Vertical स्प्रेड इस इंपॉर्टेंट वीडियो में हम लोग सीखने की कोशिश करेंगे। सीखने से पहले दोस्तों आपको ऑप्स्ट्रा की वेबसाइट पे लॉग कर लॉगिन करना है। दोस्तों ऑप्स्ट्रा की वेबसाइट बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, इसमें कोई भी चार्जेस नहीं लगते हैं। And I want to thank the the company which is running Opstra for this great help to the trader community. अच्छा दोस्तों, ऑप्स्ट्रा को जब आप लॉगिन करते हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट लॉगिन है, आप लॉगिन कर करके सीधे सीधे जो ऑप्शन का ड्रॉप डाउन है वहाँ पर आइए और जो स्ट्रैटेजी बिल्डर है वहाँ पर आप जा करके पहुँच करके इसको क्लिक कर दीजिए। जैसे आप इसको क्लिक करेंगे तो ये वाला पेज ओपन हो जाएगा जो कि आपके सामने ओपन है। अब दोस्तों जैसे ही आप यहाँ पर लगाएंगे आपके सामने बहुत तरह की स्ट्रैटेजी हैं जो कि इन्होंने ऑलरेडी बना रखी हैं जिसको कि आप डिप्लॉय कर सकते हैं। अब दोस्तों जैसा कि आप देख पा रहे हैं जो सबसे पहली चीज़ जो दी हुई है वो आपका व्यू है कि आपका व्यू बुलिश है या बियरिश है या फिर नॉन डायरेक्शनल है या फिर न्यूट्रल है। तो बेसिकली इस चीज़ में आपकी कोई मदद नहीं करने वाला। ये चीज़ आपको खुद से पता करनी है कि जो भी ट्रेड आप लेने वाले हैं, निफ्टी फिफ्टी में लेने वाले हैं या फिर बैंक निफ्टी में लेने वाले हैं, यहाँ पर आप ड्रॉप डाउन करके निफ्टी फिफ्टी या बैंक निफ्टी जो भी ट्रेड लेना चाहते हैं वहाँ पर इसका पूरा का पूरा निष्कर्ष निकल आएगा। लेकिन पहली चीज़ जो कि है वो आपका व्यू कैसा है ये आपको क्लियर होना चाहिए। सपोज दोस्तों आपने निफ्टी फिफ्टी के चार्ट को देखा और आपने ये प्रिडिक्ट किया है कि उसमें बुलिश सेंटीमेंट दिखाई पड़ रहा है, या फिर आपने चार्ट को स्टडी किया और आपने फाइंड आउट किया कि उसमें बीरिश सेंटीमेंट दिखाई पड़ रहा है, तो बेसिकली आपको निफ्टी फिफ्टी या बैंक निफ्टी का डायरेक्शन क्लियर हो गया। जब आपका डायरेक्शन क्लियर हो गया तो फिर आप सिर्फ और सिर्फ Vertical Spread लगाएंगे। अब दोस्तों जैसे कि मैंने आपको बताया जो स्प्रेड होते हैं, जो Option Strategies होती हैं, उसमें जो स्प्रेड होते हैं वो तीन तरह के होते हैं, वर्टिकल, हॉरिजॉन्टल और डायगोनल। तो दोस्तों हम लोग वर्टिकल को स्टडी करने वाले हैं और वर्टिकल का मतलब क्या है, इस तरीके से वर्टिकल होता है, इस तरीके से हॉरिजॉन्टल होता है। ओके, तो वर्टिकल का मतलब क्या हुआ कि आपको एक डायरेक्शन क्लियर है कि मार्केट या तो ऊपर जाएगा या तो नीचे जाएगा। ओके, सो जब आपका डायरेक्शन बिल्कुल क्लियर है कि आप या बुलिश हैं या फिर बियरिश हैं, तो चार तरह की स्ट्रेटजी आपके लिए लागू हैं। वन is long call, या फिर आप सीधे सीधे कॉल को बाय कर लीजिए, या तो फिर पुट को शॉर्ट कर दीजिए। जब आप लॉन्ग कॉल करते हैं मतलब आप बुलिश हैं, जब आप पुट को शॉर्ट करते हैं that means आप बुलिश हैं। Bull call spread, जैसा कि आपको नाम से पता चल रहा है कि ये बुल बुलिश ट्रेड है, बुलिश स्ट्रेटजी है। बुल, bull call spread मतलब bullish strategy, bull put put spread मतलब बुलिश स्ट्रेटजी। सो जो Vertical Spread होते हैं दोस्तों वो चार तरह की स्ट्रेटजी होती हैं, बिल्कुल सीधी सीधी सिंपल सिंपल। पहली है bull call spread, जैसा कि नाम से पता चल रहा है कि ये बुल बुलिश है, bull call spread. जब आप bull call spread लिख रहे हैं तो इसका मतलब क्या है, ये स्ट्रेटजी बुलिश है। Second is bear put spread, bear put spread. जब मैं bear put spread के बारे में बात कर रहा हूं तो इसका मतलब क्या है, ये स्ट्रेटजी कैसी है, बियरिश। सो अगर आपका व्यू बुलिश है तो फिर आप लगाएंगे bull call spread, अगर आपका व्यू बियरिश है तो फिर आप लगाएंगे bear put spread. अब दोस्तों bull call spread क्या होता है या फिर bear put spread क्या होता है, इसको समझते हैं हम लोग सीधे ऑप्स्ट्रा पे। अब दोस्तों मैं एग्जाम्पल के तौर पे आपको निफ्टी फिफ्टी के चार्ट पे बताता हूं कि कैसे आप अपना बुलिश व्यू निकाल सकते हैं। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं ये निफ्टी फिफ्टी का चार्ट था।
निफ्टी फिफ्टी के चार्ट पे जैसे कि आप देखें तो ये इसने हाइज लगाए थे और जिस दिन इसने इस हाइज पे कंसोलिडेट करना शुरू कर दिया था तो ये बात बिल्कुल फैक्ट हो गई थी कि यहाँ से जैसे ही ब्रेकआउट होगा निफ्टी फिफ्टी बुलिश हो जाएगा, है कि नहीं? बिल्कुल आप मानते हैं ये बात। तो ये जो बुलिश वाली बुलिश स्प्रेड की जो स्ट्रेटजी है that is bull call spread, आपको तब लगानी चाहिए थी जिस दिन इमीडिएटली इस लेवल को ब्रीच किया था निफ्टी फिफ्टी ने। उस दिन लगा लेते या फिर इस कैंडल पर लगा लेते, किसी भी दिन लगा सकते थे आप bull call spread. सो ये इस तरीके से आपका व्यू क्लियर होता है कि यहाँ पर एक बुलिश ट्रेड बनता हुआ दिखाई पड़ रहा है। अब दोस्तों क्वेश्चन आता है कि यहाँ पर हमको क्या करना होता है। जब आप bull call spread लगाते हैं तो फिर एट द मनी, जब मैं एट द मनी की बात कर रहा हूँ तो उसमें जो भी स्ट्राइक प्राइस चल रहा है, सपोज 25,500, तो 25,500 का आप कॉल ऑप्शन बाय करते हैं। So you will be buying the call option of 25,500 CE। अब दोस्तों जैसे कि मैंने आपको बताया कि 25,500 जब कॉल ऑप्शन आप बाय करते हैं तो वहाँ पर आपके अगेंस्ट दो चीज़ें चलती हैं। पहली चीज़ तो अगर आपका व्यू गलत हो गया तो, तो फिर आपको सीधे सीधे लॉस होना शुरू हो जाएगा, जो कि आप नहीं चाहते हैं। सेकेंडली, अगर आपका व्यू गलत नहीं होता है, मार्केट तेज़ी से ऊपर नहीं जाती है, मार्केट धीरे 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 रिंग रिंग के ऊपर जाती है, तो टाइम डीके के कारण आपका प्रीमियम ड्रॉप होना शुरू हो जाएगा। तो इस कंडीशन को से बचने के लिए हम लोग स्प्रेड क्रिएट कर रहे हैं। तो यहाँ पर 25,500 का कॉल ऑप्शन तो हम लोग बाय करेंगे ही करेंगे। साथ में आपको ये चीज़ समझ में आ जाती है कि यहाँ पर जो मेजर रेजिस्टेंस दिखाई पड़ रहा है कितना हो सकता है, कहाँ पर जाकर रेजिस्टेंस आ जाएगा। तो उसके लिए आप क्या करते हैं, फिबोनाची का लेवल लगाते हैं। सो दोस्तों ये मैंने फिबोनाची लगा दिया। अब आप मुझसे पूछेंगे कि सर फिबोनाची कैसे लगाते हैं, तो दोस्तों ऐसे तो बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि मुझे आपको सिखानी है। सो जो मैंने आपको दो वीडियोस बताए हैं उनको आप देख लीजिए, यहाँ पर आपको काफ़ी हद तक यहाँ पर सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। और नहीं होती हैं दोस्तों तो आपको मैंने ऑफकोर्स अपने कोर्स का लिंक तो मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। सो टेक्निकल एनालिसिस के वीडियो में सारी चीज़ें आपको क्लियर हो जाएंगी। सो now जैसे ही ये जो, ये जो कंसोलिडेशन वाला जोन था 25,500 का, जैसे ही ये ब्रीच हुआ तो फिर आपको ये चीज़ क्लियर हो गई थी कि निफ्टी फिफ्टी ऊपर जाएगा। कितना ऊपर जा सकता है, तो पहला जो रेजिस्टेंस है 25,800। अब दोस्तों पहला रेजिस्टेंस तो ये है, सेकंड रेजिस्टेंस is somewhere close to 26,265। तो जब आपने देखा यहाँ से ब्रेकआउट हो रहा है तो यहाँ पर आपने एक bull call spread क्रिएट किया और आपने क्या किया, 25,500 का कॉल ऑप्शन बाय किया और वहीं पर ये रेजिस्टेंस आपने छोड़ दिया क्योंकि 26,000 एक साइकोलॉजिकल रेजिस्टेंस हो सकता है। तो फिर आपने क्या किया, 26,200 का कॉल ऑप्शन सेल किया। सो ये वाला सी आपने किया बाय और जो ऊपर आउट ऑफ द मनी का कॉल है उसको आपने किया सेल। इस स्ट्रेटजी को बोलते हैं bull call spread. अब इसमें बेनिफिट क्या मिलेगा दोस्तों, अगर निफ्टी फिफ्टी ऊपर जाता है, ऊपर जाता है, ऊपर जाता है और आपका जो प्रीमियम है जो कि आपने पे किया था 25,500 की कॉल ऑप्शन को बाय करने के लिए, उस समय एट द मनी की कॉल ऑप्शन को बाय करने के लिए, सो इसका जो प्रीमियम है वो बढ़ना शुरू करेगा। लेकिन अगर समहाउ निफ्टी फिफ्टी ऊपर तो गया लेकिन 26,200 के नीचे रह गया तो आपको ज़बरदस्त प्रॉफिट होने वाला है, क्योंकि आपकी ये लेग भी ऊपर गई है और 26,200 का जो कॉल ऑप्शन आपने सेल किया था उसका प्रीमियम डीके हो जाएगा। वहीं आज के सिनेरियो के बारे में बात करें तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं निफ्टी फिफ्टी का जो स्पॉट प्राइस है वो है 26,175। तो एक फेयर एजम्पशन हम लोग रखते हैं कि 26,200 के आसपास रेजिस्टेंस था, हमने देखा था, तो 26,200 के आसपास रेजिस्टेंस है। और अगर हमारा व्यू, अगर वैसे अभी तो व्यू थोड़ा सा बीरिश बन रहा है क्योंकि 26,200 तो इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस था। अब दिस इज़ अ रेजिस्टेंस, तो यहाँ पर हमको bear put spread लगाना पड़ेगा। bear put spread की स्ट्रेटजी हमको लगानी पड़ेगी क्योंकि यहाँ से हमको थोड़ा सा रिट्रेसमेंट दिखाई पड़ रहा है। लेकिन मैं आपको पहले एग्जाम्पल समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि अगर मार्केट बुलिश होती तो फिर आपका, अगर आप देखें निफ्टी फिफ्टी प्रेजेंटली ट्रेड कर रहा है 26,175 पे, तो at the money, at the money पर कौन सा कॉल ऑप्शन हुआ, तो एट द मनी पे कॉल ऑप्शन आ रहा है twenty six thousand, twenty six thousand two hundred, ठीक है। 26,200 का call option is the at the money call option. तो इसको आप बाय करेंगे, इसको आप बाय करेंगे तो फिर आपको बाय करते समय आपको कितना प्रीमियम पे करना पड़ेगा, 428 रुपीज़। ऑलराइट, तो इसको आप क्लिक करेंगे और यहाँ पर आप इसको, जैसे आपने यहाँ पर आपको क्लिक करना है, as soon as you click here, तो यहाँ पर आपके पास ऑप्शन आ जाएगा बाय सेल। तो आपने यहाँ क्लिक किया बाय पे, तो आपने एक, एक क्वान्टिटी, एक क्वान्टिटी बाय कर ली है, जस्ट वन क्वान्टिटी, और ऐड पोजीशन कर दिया है। तो जैसे आप ऐड पोजीशन करेंगे तो यहाँ पर एक्सप्लेन करने के लिए आपके पास नीचे पोजीशन ऐड हो गई है। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं आपने ये 26,200 का कॉल ऑप्शन बाय किया है ओवर here, और अगर आप देखें तो इसके लिए आपको जो प्रीमियम पे करना पड़ेगा वो करना पड़ेगा ten thousand seven hundred eight rupees। लेकिन अगर निफ्टी फिफ्टी नीचे चला गया तो twenty six thousand two two fifty का आपने कॉल ऑप्शन तो बाय कर लिया, लेकिन अगर बाई चांस वो नीचे चला गया तो नीचे चला गया तो आपको लॉस होने लगेगा। तो फिर लॉस से बचने के लिए आपने क्या करा, ऊपर के लेवल पर एक कॉल ऑप्शन सेल कर दिया। से सपोज 26,500 का call option, this is the call option I am talking about, 26,500, इसके कॉल ऑप्शन को आपने सेल कर दिया। तो फिर आपको जब आप कॉल सेल करते हैं तो फिर आपको प्रीमियम मिलता है। प्रीमियम कितना मिला, टू फिफ्टी फाइव रुपीज़। ओके, तो आपने एक क्वांटिटी को सेल कर दिया और ऐड कर दी पोजीशन को यहाँ पर, ठीक है। तो अभी जो आपकी फ्रेश पोजीशन क्रिएट हुई है bull call spread की, जिसमें कि आपने ट्वेंटी सिक्स टू हंड्रेड का कॉल ऑप्शन बाय किया था तो और 26,500 का कॉल ऑप्शन सेल किया था, तो ओवरऑल अगर आप देखें तो अभी की जो पोजीशन क्रिएट हो रही है उसमें जो प्रोबेबिलिटी ऑफ प्रॉफिट है वो है 42% की, और इसमें जो मैक्सिमम प्रॉफिट है वो आ रहा है आपको 33,191 के आसपास, और मैक्सिमम लॉस जो हो सकता है वो है 4309 का। और अगर आप देखें तो इसको, इस पूरी की पूरी स्ट्रैटेजी को डिप्लॉय करने के लिए आपको कितना पैसा लगेगा, वो सिर्फ लगेगा, सिर्फ लगेगा तेरह हज़ार रुपये। तेरह हज़ार रुपये में अगर आप देखें तो आपकी जो पोजीशन क्रिएट हो रही है इसमें अगर आप देखें कि ब्रेक इवन पॉइंट्स कौन से हैं, तो आपका जो प्रॉफिट है वो बनना शुरू हो जाएगा जैसे ही 26,373 के ऊपर निफ्टी फिफ्टी जाना शुरू करेगा। जैसे कि मैंने आपको बताया, अगर आपका व्यू बिल्कुल क्लियर कट है कि भैया मार्केट कंसोलिडेट हो रही है और ब्रेकआउट होने वाला है, तो ब्रेकआउट होने वाला है तो मार्केट तो आपके डायरेक्शन में जाएगी ना। अगर आपका डायरेक्शन क्लियर है तो 26,373 के ऊपर जैसे ही मार्केट जाना शुरू करेगी आपका प्रॉफिट बनना शुरू हो जाएगा। बात समझ में आ रही है। वहीं पर अगर आप मुझसे पूछें कि यहाँ पर लॉस कब से शुरू होगा? सो दोस्तों, अगर निफ्टी फिफ्टी ऊपर नहीं जाता है, 26,373 के नीचे रह जाता है, तो वहाँ पर आपको लॉस होना शुरू हो जाएगा। और आपको मैक्सिमम लॉस कितना होगा? मैक्सिमम लॉस होगा 4309, क्योंकि जैसा कि मैंने आपको बताया जो कॉल ऑप्शन ऊपर आपने सेल किया है वहाँ से तो आपको पैसे मिल ही गए हैं टू फिफ्टी सिक्स रुपीज़। आपने पे कितना किया था? 428, तो 428 माइनस 255 ये आपका लॉस होगा, क्योंकि यही अभी अल्टीमेटली क्या था, आपका पूरा का पूरा प्रीमियम 428 रुपीज़ चला जाना था, लेकिन यहाँ पर जो आपने ऊपर के लेवल पे कॉल सेल करी थी तो उससे 255 रुपीज़ मिल गए। सो यहाँ पर बेनिफिट क्या है, अगर आपका डायरेक्शन क्लियर है और डायरेक्शन पूरी तरह से क्लियर नहीं भी हो पाता, थोड़ा भी गलती हो जाती है तो भी आप प्रॉफिटेबल रहेंगे। अगर आप, आप बुलिश थे और आपका बुलिश एकदम से बुलिश नहीं हुआ तो भी आप प्रॉफिट में रहेंगे। This is the benefit of bull call spread. अब यहीं पर मैं आपको फटाफट bull put bear put spread भी समझा देना चाहता हूँ। वैसे bull put spread भी होता है और bear call spread भी होता है। तो bull put spread और bear call spread मैं अगले वीडियो में आपको सिखाऊंगा। इस वीडियो में हम लोग सिर्फ और सिर्फ bull call spread और bear put spread सीख रहे हैं। तो bull call put spread आपको समझ में आ गया। अब bear put spread क्या होता है? दोस्तों जैसे कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पर हमारा, हमारी व्यू निकल करके आ रहा है कि मार्केट अच्छा खासा ऑलरेडी रनअप कर चुकी है। 0.618 एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस लेवल भी होता है, तो यहाँ से मार्केट रिट्रेस कर सकती है। तो मार्केट रिट्रेस कितना कर सकती है? तो 26,000 का तो पहला सपोर्ट है, साइकोलॉजिकल सपोर्ट है, वो तो आता हुआ दिखाई पड़ रहा है, और हो सकता है 25,800 भी आ जाए, है कि नहीं, बात सही है कि नहीं? तो दोस्तों अगर हम लोग को ये पोजीशन क्लियर हो रही है और हमारा व्यू थोड़ा बियरिश बन रहा है, तो फिर हम लोग क्या करेंगे, एट द मनी का पुट बाय करेंगे। तो एट द मनी का पुट मतलब 26,250 का हम लोग पुट बाय करेंगे। This is bear put spread. तो हम लोग 26,250 का पुट बाय करेंगे और हम लोग सेल कौन सा करेंगे, पुट। हम लोग पुट वो सेल करेंगे जहां पर इन द मनी होने के चांसेस थोड़े से कम है, जो कि है 25,368 या फिर 25,800। तो अभी, अभी के लिए दोस्तों हम लोग मान के चलते हैं कि हम लोग 26,265 का हम लोग पुट बाय कर रहे हैं। This is the put which we are buying and we are selling 25,817 का पुट। तो इन दोनों केसेस में हम लोग को पुट में ही ट्रेड करना है, क्योंकि हमारा व्यू बीरिश है। तो अगर हमारा व्यू बीरिश है तो इसको हम लोग बाय करेंगे और इस वाले पुट को हम लोग करेंगे सेल। तो इस पुरानी पोजीशन को हटाने के लिए हम यहाँ पर क्लिक करेंगे रीसेट पे, और जैसे ही रीसेट पे करेंगे तो हमारी पूरी पुरानी, पुरानी पोजीशन आउट हो जाएगी, हम फ्रेश पोजीशन को ले सकते हैं। और जैसे कि मैंने आपको बताया था कि हमारी पोजीशन क्या होगी, हमारा व्यू थोड़ा सा बीरिश है, तो बीरिश होने के चलते हम लोग 26,250 का पुट बाय करेंगे। तो यहाँ पर, यहाँ पर सारे के सारे कॉल दिए हुए हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं वही है over here, this is all call options you can see here and these are all put option data. तो हम लोग क्या करेंगे, हम लोग पुट ऑप्शन के डेटा पे जाएंगे और 26,250 का जो पुट ऑप्शन है उसको हम लोग बाय करेंगे, जिसकी की वैल्यू है three hundred seven, right. तो इसको हम लोग बाय करेंगे 307, इसको क्लिक किया 307 को, तो हम लोग ने इसको किया बाय और हमने अपनी पोजीशन को ऐड कर दिया, ठीक है। तो जैसे अपनी पोजीशन को ऐड किया तो नीचे इसका पे ऑफ चार्ट बन के आ गया है, as you can see here. तो हमको इसको खरीदने के लिए, इस ट्रेड को लेने के लिए 26,250 की पोजीशन को क्रिएट करने के लिए, इस पुट को खरीदने के लिए हमारे अकाउंट में होने चाहिए थे seventy seven hundred, two seven six eight one rupees हमारे पास होने चाहिए थे। और हमें प्रॉफिट कब होगा? हमें प्रॉफिट तभी होगा जब मार्केट 25,940 के नीचे जाएगी। अगर 25,940 के नीचे जाती है तो ही हमें प्रॉफिट होगा, वरना फिर हमें प्रॉफिट नहीं होगा। और मैक्सिमम लॉस दोस्तों, जब कभी भी आप ऑप्शन बाय करते हैं तो मैक्सिमम लॉस आपका सिर्फ और सिर्फ उतना ही होता है जितना कि आप प्रीमियम पे करते हैं। ये ऑप्शन बाइंग का बेनिफिट है। लेकिन मैं चाहता हूँ दोस्तों कि मेरा व्यू बियरिश है, तो मुझे बियरिश में अगर पूरा बियरिश नहीं होता, थोड़ा माइल्ड बियरिश भी होता है तो भी मुझे प्रॉफिट हो। तो उसके लिए मैं क्या करूँगा, मैं bear put, bear put spread लगाऊंगा और 25,800 का जो पहला सपोर्ट मुझे दिखाई पड़ रहा है विच इज़ हियर 25,800, ये तो हम लोग ने 26,250, this is the level I am talking about, इसका पुट हमने बाय किया था और 25,800, 25,850 का हम लोग पुट सेल करेंगे तो हमको कितना रुपये मिलेगा, हम लोग को मिलेगा 186 रुपीज़। तो 86 को हम लोग क्या करेंगे, सेल। तो ये हमने जब सेल किया तो ऐड पोजीशन किया, तो ऐड पोजीशन करते ही हमारी पोजीशन नीचे लग चुकी है और as you can see here, so अब हमें प्रॉफिट होना कब शुरू होगा, जैसे ही मार्केट 26,129 के नीचे जाएगी हमें प्रॉफिट होना शुरू हो जाएगा। आप देख पा रहे हैं मेरी बात। तो जहां पर आपको पहले मार्केट ट्वेंटी, ट्वेंटी, अ, 25,900 के नीचे जाती तो आपको प्रॉफिट होता, वहीं पर 26,129 के नीचे आपको प्रॉफिट होना शुरू हो जाएगा। बात समझ में आ रही है। और प्रोबेबिलिटी ऑफ प्रॉफिट इज 48%। आपको मैक्सिमम प्रॉफिट कब होगा, मैक्सिमम प्रॉफिट तब होगा जब मार्केट इस लेवल पर आ जाए, मतलब इस लेवल पर गिर जाए, that is जिस लेवल पर आपने सोचा था 25,850, ठीक है, वहाँ तक गिर जाए मार्केट तो बल्ले बल्ले, तो फिर आपको मैक्सिमम प्रॉफिट होगा 6986 रुपीज़ का। और वहीं पर अगर मार्केट आपके अगेंस्ट भी चली जाती है तो फिर आपको मैक्सिमम लॉस सिर्फ 3000 रुपये का होगा, जो कि पहले वाले केस में seven thousand, seven thousand nine hundred मतलब ऑलमोस्ट 8000 रुपये का पहले लॉस हो रहा था, जो कि अभी रिड्यूस होकर के 3000 हो गया है। तो दोस्तों इसमें आपको बेनिफिट क्या मिलता है, आपका व्यू अगर पूरी तरह से भी क्लियर नहीं है तो भी आप प्रॉफिट बना सकते हैं। बात समझ में आ रही है। सो ये बेनिफिट है दोस्तों जब when you take hedge trades. I hope आपको दोस्तों ये वीडियो समझ में आया होगा, पसंद आया होगा और बहुत सारी चीज़ें दोस्तों जो कि मैं बहुत ही सिंपल तरीके से आपको समझाने वाला हूँ। वीडियो पसंद आया do not forget to smash the like button and do share with your friends and do not forget to, uh, do smash the like button ताकि मुझे पता चलेगा दोस्तों आपको मेरा इनिशिएटिव पसंद आ रहा है या नहीं। Until then bye bye for now.